Hi, welcome back to my channel. मैं हूं काशिफ मजीद और आप देख रहे हैं Kashif Official YT। पिछले सिक्स लेक्चर से हम डिफरेंट किस्म के Python के कोड्स को सीख रहे थे। आज हम Python के टाइप कन्वर्जन सीखेंगे कि what is type conversion in Python. तो टाइप कन्वर्जन इन Python के लिए हम सबसे पहले ये चीज़ अंडरस्टैंड कर लें कि एग्जैक्टली में जो टाइप कन्वर्जन है वो क्या है। लाइक Python के अंदर बिल्ट इन कैपेबिलिटी होती है कि वो किसी भी किस्म के data type को कन्वर्ट करके दूसरे data type में चेंज कर देता है और वो ये इंटरप्रिटेशन जो होती है वो ऑटोमेटिकली होती है। इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन को हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं ताकि आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर लें कि type conversion in Python refers to a direct conversion of object one data type to another data type. In this conversion Python interpreter automatically perform the conversion. The conversion जो होती है वो ऑटोमेटिकली परफॉर्म होती है। In Python we have the flexibility to convert one data type to another using a specific function. तो हम किसी भी किस्म के स्पेसिफिक फंक्शन को यूज़ करते हुए जो है कन्वर्जन कर सकते हैं data type की। लाइक एग्जांपल के तौर पे जिसको हम अभी PyCharm के अंदर एक्सपीरियंस भी करने जा रहे हैं वो ये है कि अगर हमारे पास string data type है और हम उसका कोई फंक्शन परफॉर्म करने जा रहे हैं, तो जब हम फंक्शन परफॉर्म करने जा रहे होंगे तो हमने इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि किसी भी किस्म के फंक्शन को क्या सपोर्ट करता है। लाइक string data type है और हमें उस वक्त सपोर्ट जो है वो इंटीजर int function को सपोर्ट कर रहा है वो जो कोड है, तो हमें उस data type को कन्वर्ट करना है string data type को इंटीजर में, और वो हम Python में रहते हुए किस तरीके से कन्वर्ट करेंगे ये हम आप आज इस कोडिंग की क्लास में सीखेंगे। आप मेरे साथ रहें, हम चलते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं अपनी PyCharm की तरफ। जी फ्रेंड्स, तो हम अपने PyCharm के अंदर आ चुके हैं। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि हमने किस तरीके से डाटा कन्वर्जन को परफॉर्म कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल के तौर पर हम Python को ये कहते हैं कि Python हमें अ, मेरा बर्थ ईयर लाइक मुझे एज जो है कैलकुलेट करके बताए। तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे कोड मेंशन करते हैं बर्थ अंडरस्कोर ईयर, इसको हम इनपुट देते हैं कि हमें बर्थ ईयर का इनपुट ले एज कन्वर्जन एज बताने के लिए। ये एग्जाम्पल के तौर पे हमने इसको ऐसे कर दिया। अब आप देखें कि हम इसे एज कैलकुलेट करवाते हैं। हमें यहाँ पे जो ईयर है वो मेंशन करना है जो करंटली ईयर चल रहा है 2024 माइनस, छोटा सा एग्जाम्पल फार्मूला है, हम इसको यहीं पे यूज़ करेंगे बर्थ अंडरस्कोर ईयर। अब यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे जब हम इसे प्रिंट, हम एज अगर प्रिंट करवाते हैं तो ये हमें देखते हैं कि क्या रिजल्ट देता है।
देखिए यहाँ पे हमने एक छोटा सा कोड लिखा। अब हम इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पे वैसे ही एरर शो कर रहा है। हम इसको देख लेते हैं कि एरर एग्जैक्टली क्या एरर है। फ़र्ज़ करें यहाँ पे वो बर्थ ईयर मांग रहा है, हम 1985 अपना बर्थ ईयर देते हैं तो वो हमें एरर दे रहा है। अब हम इसको एरर को भी स्टडी कर लेते हैं कि एरर इसने क्या दिया है। फॉर एग्जांपल के तौर पे वो कहता है हमें कि एज इज इक्वल टू इस लाइन के अंदर प्रॉब्लम है। यहाँ पे ये थोड़ा सा कोड इसने लिखा हुआ है, हम थोड़ा सा इसको आगे लेके चलते हैं। वो कह रहा है कि लाइन टू इन मॉड्यूल, इस मॉड्यूल में लाइन टू में प्रॉब्लम है, age is equal to twenty four minus birth year. वो कह रहा है कि प्रॉब्लम क्या है, टाइप ऑफ एरर क्या है। देखें टाइप ऑफ एरर बता रहा है वो कि एग्जैक्टली टाइप ऑफ एरर क्या है। तो Python पाइचार्म देखें इसके अंदर बिल्ट इन फंक्शनैलिटी है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करते हुए आपको जो कोड एरर होता है वो भी डिफाइन करके आपको बता देता है। अब यहाँ पे वो बता रहा है कि टाइप ऑफ एरर ये है कि अनसपोर्टेड अनसपोर्टेड ऑपरेंड types है। ये बेसिकली सपोर्टेड टाइप नहीं है जो कि पाइचार्म के अंदर यूज़ होती हो। लाइक उसने क्या, तो इसका मतलब ये है कि ये अनसपोर्टेड ऑपरेंड टाइप है। लाइक आपने इंटीजर्स को अपने स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है, क्योंकि आप इंटीजर और स्ट्रिंग्स आपस में एक दूसरे के साथ माइनस नहीं हो सकते। इसके कहने का मतलब यहाँ पे है। तो हम दोबारा अपने कोड की तरफ चलते हैं और कोड्स पे देखते हैं कि कोड एग्जैक्टली हमने क्या प्रॉब्लम उसमें की है या क्या चीज़ हम हमारी मिसिंग है या हम किस तरीके से इसको चेंज कर सकते हैं। लाइक जिस तरह के हमने पहले इसको स्टडी किया कि हम Python के अंदर रहते हुए data type को किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो data type को चेंज करने के लिए हम दोबारा कोड में जाते हैं और उसके अंदर उस फिर चेक करते हैं। जी, ये तो हम ये हमारा कोड है। बेसिकली इस कोड के अंदर हमने चेक करना है कि हमारी जो data type है उसके अंदर क्या इशू है या क्या प्रॉब्लम है। तो इस कोड में हमने देखा कि एज इक्वल टू ये 224 जो है, ये जो हमने नंबर ये लिखा है ये बेसिकली इंटीजर है और ये जो बर्थ ईयर है ये बेसिकली स्ट्रिंग है। हमने अब बर्थ ईयर को इंटीजर के अंदर कन्वर्ट करना है। तो जब हम इसके अंदर चेंज करेंगे, बर्थ ईयर को इंटीजर के अंदर चेंज करेंगे तो फिर क्या रिजल्ट आएगा वो देखते हैं। जी, तो इसको हम करने के लिए यहाँ पे हम बर्थ ईयर के आगे हम I N T integer करके इसको बर्थ ईयर को ब्रैकेट में कर देते हैं। तो that's mean this is called कि हमने इस data type को कन्वर्ट कर दिया है और यही Python की कन्वर्जन कहलाती है। Data type conversion Python के अंदर यही कहलाता है। अब हम इसको दोबारा रन करते हैं और रन करके चेक करते हैं कि क्या रिजल्ट है। देखें जब हमने इसको रन किया है तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर ले आता हूँ ताकि आपकी आसानी के लिए दोनों आपके सामने रहें, कोड भी आपके सामने रहे और आप इसका रिजल्ट भी। यहाँ पे हम 1985 हमने पहले लिखा, अब हम इसको रन करते हैं। अब देखें इसने यहाँ पे हमने इंटीजर को लिखा था, बर्थ ईयर को हमने कन्वर्ट कर दिया था इंटीजर के अंदर। ये पहले स्ट्रिंग थी, एस टी आर था, स्ट्रिंग थी और इसको हमने अब इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया। तो अब ये देखें कोड बड़ी आसानी के साथ 1985 जो हमारा ईयर था, ये बर्थ ईयर है, उसको उसने बताया कि आपकी एज ये है। तो देखिए ये this is called के Python के अंदर हम किस तरीके से डाटा डाटे को या Python में डाटा कन्वर्जन हम किस तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, ये एक बहुत ही ईजी और आसान के कोड था जो कि हमने यहाँ पे स्टडी किया। हम यहाँ पे थोड़ी सी चेंजिंग भी कर सकते हैं, लाइक यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि टाइप your birth year, यहाँ पे हम ये टाइप your birth year यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, थोड़ी उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं ताकि इजी और थोड़ा सा और जिसे कह सकते हैं कि प्रेजेंटेबल फॉर्म में आ जाता है ये कोड। ठीक है, देखिए अभी हम इसको यहाँ इसको दोबारा रन करते हैं। अब ये कह रहा है टाइप your birth year. आप, आप इसके अंदर अपने मुताबिक, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी एज डालेंगे तो फार्मूले के मुताबिक इसको 39 कर देगा। अगर फ़र्ज़ करें ये 39 हर दफ़ा नहीं आएगा, डेफिनेटली जो आपकी एज होगी वो आपको आएगी। फ़र्ज़ करें हम इसको दोबारा रन करते हैं इसी कोड को, तो यहाँ पे हम फ़र्ज़ करें किसी की एज कोई नाइनटीन नाइन्टी में उसकी बर्थ है, ये बर्थ ईयर है, तो वो उसको उसी के मुताबिक कैलकुलेट करके ला देगा। फार्मूला हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। तो ये एक इतनी आसान सी चीज़ थी जिसे डाटा कन्वर्जन कहते हैं। जी फ्रेंड्स, तो ये हमारा आज का कोर्स था जो हमने आज कंप्लीट किया। आज का जो टॉपिक था वो टाइप कन्वर्जन इन Python से रिलेटेड था। इसको हम दोबारा से एक दफ़ा फिर स्टडी कर लेंगे। एक दफ़ा मैं क्विकली रिव्यू दे दूं कि हमने एग्जैक्टली क्या क्या इस वक्त तक अपने इस Python के बेसिक कोर्स के अंदर कवर कर लिया है। अगर मैं क्विकली इसके अंदर जाता हूँ तो मैं अपनी स्लाइड्स के अंदर इसको आपको दिखाता हूँ कि हमने क्या क्या एग्जैक्टली पढ़ लिया है। मैं थोड़ा सा इसको क्विकली वापस लेके जाता हूँ, बल्कि मैं ऐसा करता हूँ पीपीटी को यहाँ पे क्लोज़ करता हूँ और यहाँ से डायरेक्टली हम इसको ऑन करके चेक करते हैं। देखिए ये Python प्रोग्राम हमारी स्टार्ट हुई। हमने सबसे पहले Python के बारे में थोड़ा सा स्टडी किया कि Python क्या था, देन उसके बाद कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसको यूज़ कर रही हैं, इंस्टॉलेशन हमने इसकी स्टडी की। इंस्टॉलेशन के बाद हमने इसको बताया कि इसके जो आईडीई है, exactly IDE, what is IDE, और आईडीई को जो है हम किस तरीके से डाउनलोड करते हैं, उसको हमने डाउनलोड करना सीखा। बेसिकली इसी के अंदर हमने प्रोग्राम्स को रन करना होता है और ये एक PyCharm हमने सेलेक्ट की। इसके अलावा और भी आई डी ईज़ हैं जो हम, हमें लोकली अवेलेबल होती हैं, हम उनको डाउनलोड कर सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। ठीक है, ये माई फर्स्ट प्रोग्राम हमने डाला, माई फर्स्ट प्रोग्राम हेलो हमने मेंशन किया था कि एग्जैक्टली प्रिंट काशिफ मजीद ने प्रिंट करवाया था। तो फिर हम उसके आगे चलते हैं। ये हमने थोड़े से बेसिक लेवल्स पढ़े, प्री बेसिक लेवल की एग्जैक्टली क्या क्या है। देन हमने Python के अंदर ऑपरेटर्स को स्टार्ट किया जो कि अर्थमेटिक ऑपरेटर्स हैं, किसी भी किस्म की मैथमेटिकल इक्वेशंस करने के लिए यूटिलाइज होते हैं। जिस तरह कि हमने माइनस आज के कोर्स में पढ़ी, इसी तरीके से हमने इसको हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं। आप इसको इसकी इसकी स्टडी करें, इसको अपने तौर पे देखें और इसको रन करने की कोशिश करें। अगर आपको नहीं समझ आती तो आप you can ask me any time. देखें उसके बाद हमारी पीपीटी हमें क्या कहती है, हमने टोकन्स पढ़े, चारों किस्म के टोकन्स पढ़ लिए। उसके बाद हमने टोकन्स में कीवर्ड्स के बारे में बताया कि कौन कौन से कीवर्ड्स हैं, आइडेंटिफायर्स क्या होते हैं, लिटरल्स क्या होते हैं। उसके बाद स्ट्रिंग्स के बारे में पता पढ़ा। देन हमने एक्सट्रैक्ट इंडिविजुअल कैरेक्टर के बारे में पढ़ा कि एक कैरेक्टर को किस तरीके से हम किस किस कमांड के थ्रू एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। देन हमने स्ट्रिंग्स के बारे में उसके फंक्शंस पढ़ने शुरू किए। उसके अंदर हमने रिप्लेसिंग का एक था कोड वो किया, फाइंडिंग इंडेक्स वैल्यू सब्ट्रैक्टिंग किया, स्प्लिटिंग स्ट्रिंग किया, finding in index value of subtracting किया। फिर उसके बाद हमने मुख्तलिफ़ चीज़ों को स्टडी किया। ये हमारा लास्ट टॉपिक था जो हमने इस आज के लेक्चर में, लेक्चर नंबर सेवन में कवर किया, the type conversion in Python. और आपको क्योंकि छोटा छोटा सा टॉपिक था, छोटा सा इसमें कोड था, इसलिए मैंने इस दोबारा से एक दफ़ा रिव्यू भी चला दिया था कि आप लोगों की थोड़ी आसानी रहे और आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकें। आप लोग लाजमी तमाम के तमाम कोर्सेज़ को खुद करें भी, उनको Python के कोड्स को खुद डिज़ाइन भी करें, कोशिश करें, ख़ुद इसको करने की कोशिश करें। और आप लोग मेरे साथ जुड़े रहें और तमाम के तमाम मेरे लेक्चर्स को लें और आगे इसको शेयर भी करें ताकि हम लोगों को इसके अंदर कोशिश हम और आपके लिए कर सकें और क्यूरीज़ भी आपकी आएँ ताकि हम इसको अंडरस्टैंड करें कि आप लोगों को किस लेवल पे जाके स्टडी करवानी है। Thank you very much, have a nice day, अस्सलाम वालेकुम।